How to fix Snapchat user-facing error problem नमस्कार दोस्तों स्वागर है अब सभी का तिकराच यूटुब चैनल पर दोस्तों आज के इस वीडियो पर मैं आपको बताऊंगा कि कैसे आप जो है Snapchat के अंदर पर user-facing error problem solve कैसी कर सकते हैं अगर दोस्तों आपको ऐसा कोई भी problem कोई भी issue आ जाते हैं तो आप इस वीडियो को पूरा जरू देखेगा मैं आपको बताऊंगा क्या solution करना है कैसे आपका problem solve होगा ठीक है तो वीडियो शुरू करने से पहले दोस्तों अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है चले दोस्तों वीडियो शुरू करते हैं यहाँ पर सबसे पहले आपको करना क्या है अगर ऐसा कोई भी problem कोई भी issue हो जाते है तो आप अपने setting पर जाएं स्क्रॉल डाउन कीजिए उससे बाद system को open कीजिए reset option पर जाए reset wifi mobile and bluetooth पर जाके अपना sim select करें और यहाँ पर reset setting पर क्लिक करके mobile password एंटर करके reset कर देजिगा अपना network setting उसके बाद में दोस्तों यहाँ पर आपको करना क्या है आप दोस्तों simply ठीक है बेक कीजिए और Snapchat को यहाँ पर search करके update कीजिए Snapchat आपका यहाँ पर update होना चाहिए ठीक है तब यह आपको यह problem आ रहा है update करने से bug problem सब कुछ solve होगा so make sure कि आप इसको update करें अपडेट करने के बात दोस्तों यहाँ पर आप setting पर जाएए scroll down कीजिए और app and permissions पर जाएए event notifications उसमें जाएए और see all apps को open कीजिए and then यहाँ पर आपको snapchat open कर लेना है force stop करके ok कीजिए उसके बाद storage and cache पर जाएए clear storage करके ok कीजिए उसके बाद bake कीजिए यहाँ पर आपको permissions पर जाना है सारे permissions allow कर लेना है सारे permissions allow करने के बाद दोस्तों आप यहाँ पर bake कीजिए bake करने के बाद device को restart कीजिए दोस्तों device restart करने के बाद में आप re-login कीजिए अपना snapchat को re-login करने के बाद दोस्तों आप check out करके देख सकते आपका problem solved हो चुका होगा ठीक है तो इस तरीके से दोस्तों आप यहाँ पे अपना problem solve कर सकते अगर दोस्तों आपके snapchat पर ऐसा कोई भी problem कोई भी issue है तो आप simply यह solution को follow करें और अपना problem solve करें ठीक है तो user facing error problem आने से आप यह solution को follow कीजिए कि कोई दोस्तों कई बार bug का problem, internet के problem उसके वज़ा से आते तो इसको जो है fix करने के लिए यह solution करने से आपका जो problem ही वो solve हो जाएगा ठीक है तो उमीद करते हैं दोस्तों आपको वीडियो पसने होगा, THANKS FOR WATCHING